नमस्कार दोस्तों, आज का टॉपिक है कि क्या हमें आज के बाजार के अंदर Loan लेकर के INVEST करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, because जो शेयर बाजार है वो बना रहा है छप्पड़ फाड़ के रिटर्न। और मैं आपको पर्सनल स्टोरी भी बताऊंगा इसके साथ साथ कि पर्सनली मेरे क्या हाल है, और जो मेरे हाल है वो आप शायद सुन करके थोड़े से जरूर हैरान होंगे, because जो मेरा सजेशन होगा वो बिल्कुल इसका अपोजिट होने वाला है। तो कुछ प्रो एंड कॉन समझने की कोशिश करते हैं, फिर क्यू एंड ए लेने की कोशिश करेंगे। ये टॉपिक क्यों चूज किया हमने, because comment section के अंदर काफी सारे कमेंट आ रहे हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि क्या हमें Loan लेकर के INVEST करना चाहिए। लोन का मतलब क्या हो गया? नॉर्मली आपको शेयर बाजार में INVEST करने के लिए पर्सनल लोन मिलेगा, कोई दूसरा लोन अवेलेबल होता ही नहीं है शेयर बाजार में INVEST करने के लिए। या आपने म्यूचुअल फंड पे कुछ Loan ले लिया, बट हम पर्सनल लोन मान के चलते हैं क्योंकि उसके अंदर जो कैलकुलेशन है वो कहीं ना कहीं आसान हो जाएगी। हाइपोथेटिकली आप मान लो अगर आप 10 लाख रुपए का Loan लेते हो और उसके अंदर जब शेयर बाजार ऑलमोस्ट पीक आउट हो रहा है, इस समय पे काफी शानदार रिटर्न बन चुके हैं और आप बाजार के अंदर आते हो और INVEST करते हो, तो आपको अगर रियल में प्रॉफिट गेन करना है अगले 2 साल 3 साल जितने भी टाइम के लिए आप INVEST करना चाहते हो, तो आपको एटलीस्ट 18% का रिटर्न चाहिए, तब जाकर के आप कहीं ना कहीं बेनिफिट में आओगे। अदरवाइज कोई फायदा नहीं है, because जो इंटरेस्ट रेट है आज की डेट के अंदर पर्सनल लोन का वो चल रहा है अप्रॉक्सीमेटली 11% के आसपास। तो सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि क्या आपको इस समय पे 18% के सीएजीआर के रिटर्न एटलीस्ट 3 साल के लिए मिल सकते हैं या फिर नहीं मिल सकते, क्योंकि जब भी आप पर्सनल लोन लेते हो तो आप अप्रॉक्सीमेटली 3 साल के आसपास का लोगे, तभी आप लोन अमाउंट एक डिसेंट निकाल पाओगे। ठीक है, तो क्या लगता है कि मिल सकते हैं नहीं मिल सकते? पर्सनली मेरा मानना है कुछ चुनिंदा सेक्टर्स के अंदर शायद मिल सकते हैं और इवन इससे ज्यादा भी मिल सकते हैं। तो अगर कोई वहां पर लेकर के INVEST करना चाहता है तो डेफिनेटली देख सकता है। सेकंड चीज जो कि होती है रिस्क एपेटाइट। क्या जो आपने लोन अमाउंट लिया, हाइपोथेटिकली किसी ने 10 लाख रुपए का लोन अमाउंट लिया और because of X Y Z reason, because share बाजार अनप्रेडिक्टेबल है, वो जो पैसा आपने INVEST किया अप टू 30% तक क्रैश हो गया, तो क्या आप उस लेवल को बेयर कर पाओगे? क्या आप उस सिचुएशन को बेयर कर पाओगे? क्या आप परेशान तो नहीं होगे, नींद तो नहीं उड़ जाएगी? अगर आप ऐसे इंसान हो जिसका पैसा नीचे जाते ही आपकी नींद उड़ जाती है तो बिल्कुल दूर रहना। लेकिन अगर आप कहते हो कि नहीं भाई अप टू 30% के करेक्शन को मैं बेयर कर सकता हूं, सो डेफिनेटली आप लोन ले सकते हो। थर्ड पॉइंट, जो आपका कैश फ्लो है क्या वो रेगुलर है या फिर नहीं है? Let suppose आप एक जॉब के अंदर हो, तो क्या आपकी जॉब जो है वो थोड़ी सी सिक्योर है, आपको लगता है कि भाई 2-3 साल तक चल सकती है? अगर यस तो डेफिनेटली आपको लेना चाहिए, उसमें कोई दो राय नहीं है। सेकंड, अगर आपको ये लगता है कि भाई मेरी जो जॉब है वो अनप्रेडिक्टेबल है और हो सकता है एक आधी साल के अंदर ना भी रहे और मैं चेंज करना चाहता हूं एक आधी साल में, तो आपको डेफिनेटली लोन नहीं लेना चाहिए। फोर्थ चीज और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, क्या आपके पास इमरजेंसी फंड रेडी है? इमरजेंसी फंड क्या होती है कि भाई आपकी जॉब चली जाती है या कोई जिस भी बिजनेस में हो वहां पे लॉस हो जाता है, तो क्या आप 6 महीने साल तक अपने कैश फ्लो पे जिंदा रह सकते हो, लोन की जो ईएमआई है वो चुका सकते हो या फिर नहीं? क्यों? जैसे हमने फर्स्ट पॉइंट में कंसीडर किया कि भाई मान लो 30% का करेक्शन आ गया, उसी के साथ साथ वर्स्ट केस कंडीशन के लिए हम प्रिपेयर हो रहे हैं, तो उस केस के अंदर लेट सपोज जो आपकी रेगुलर कैश फ्लो आती है जहां से भी आप इनकम करते हो वो किसी भी रीजन की वजह से रुक जाती है, तो ऐसा तो नहीं है कि भाई खाने के लाले पड़ जाएंगे। अगर ऐसा है तो बिल्कुल आपको दूर रहना चाहिए।
अब कुछ मैं प्रैक्टिकल एग्जांपल्स की बात करता हूं। Let suppose आपकी एक फैमिली है जो आप पर डिपेंडेंट है और आपकी एक रेगुलर इनकम है जो कि एक नॉर्मल इनकम है, जो कि बहुत ज्यादा इनकम नहीं है। एंड ऑफ the month आपके पास कोई भी खास पैसा नहीं बचता, तो लोन से डेफिनेटली आपको दूर रहना चाहिए। सिक्स्थ पॉइंट और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भाई जब भी अगर आप लोन लेने की सोचो तो फैमिली के साथ आपको जरूर डिस्कस करना चाहिए। अब बात करते हैं मार्केट कंडीशन की, क्या इस मार्केट कंडीशन के हिसाब से आपको लोन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अगर मैं अपनी कंडीशन बताऊं तो ऑलमोस्ट मैंने लोन लिया हुआ है और मैंने जो लोन लिया हुआ है उससे ज्यादा के पैसे मैं कमा चुका हूं, ऑलमोस्ट डबल के पैसे मैं कमा चुका हूं। इसके अंदर कोई बहुत बड़ा तीर मार लिया मैंने, सीरियसली बताऊं कोई तीर नहीं मारा, because market condition सही थी। उसके बाद जो बाजार था वो चला, वो काफी ज्यादा काइंड रहा, काफी अच्छे उसने रिटर्न बनाए, तो मैंने भी रिटर्न बनाए। और इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है कि भाई मेरी स्किल थी, डेफिनेटली थी, लेकिन उसी के साथ साथ जो बाजार था उसने भी सपोर्ट किया लास्ट एक से दो साल के अंदर। अदरवाइज मैं ईएमआई देता रहता और उसके बाद मेरा पैसा नहीं बनता था तो मैं फ्रस्ट्रेट हो जाता। और ज्यादातर लोग लोन लेकर के और लेवरेज लेकर के भी फंसते इसी वजह से हैं, क्योंकि वो लोन तो ले लेते हैं बट शेयर बाजार में पैसा नहीं बन रहा होता, तो वो फंस जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहली चीज ये एक हाई रिस्क इन्वेस्टमेंट होने वाली है, because stock market अपने आप में ही काफी ज्यादा हाई रिस्क होता है और ऊपर से आप लोन लोगे तो डेफिनेटली आप और ज्यादा हाई रिस्क ले रहे हो। अब मान लेते हैं कि भाई एक इंसान है, क्योंकि मेरे पास कमेंट आई कि भाई मुझे लोन लेना ही लेना है, कहाँ INVEST करना चाहिए ये बता दो मुझे। अगर आप लोन लेना ही चाहते हो, मेरा सजेशन है मत लो, कोई जरूरत नहीं है, मार्केट इस कंडीशन में नहीं है, ऑल टाइम हाई के आसपास है, अवॉइड करो अगर आप रिस्क मैनेज नहीं कर सकते। लेकिन एक कमेंट था कि मुझे लोन लेना ही लेना है तो कहां पर INVEST करना चाहिए। Go with safer options like Parag Parikh Flexi Cap Mutual Fund, Large and Mid Cap Mutual Fund. तो ये कुछ ऐसी कैटेगरी है जहां पे सेफ्टी आपको ज्यादा देखने को मिलेगी। अगर थोड़ा सा ज्यादा रिस्क लेना है, फाइनेंस और IT आप इंडेक्स जरूर कंसिडर कर सकते हो। दो साल के अंदर मुझे लगता है काफी अच्छे पैसे बनेंगे। अगर किसी को लेना ही लेना, उससे रुका नहीं जा रहा, तो डेफिनेटली ये कुछ ऑप्शन है आप पैसा डाल सकते हो अपनी एनालिसिस करने के बाद। तो I hope आपको क्लियर हो गया हो किसको लोन लेना चाहिए, किसको नहीं लेना चाहिए और किसको दूर ही रहना चाहिए लोन से। अब चलते हैं क्यूएनए की साइड। शांतनु पॉल जी का कमेंट आ रहा है, ये कह रहे हैं सर क्वांट क्वांटामेंटल फंड कैसा है, ये सेक्टर में INVEST का टाइम हो सकता है या नहीं हो सकता? सर देखो, अगर आप क्वांट क्वांटामेंटल की बात करोगे तो बेसिकली इसका मतलब क्या है, क्वांट एंड फंडामेंटल। देखो जो क्वांट है, जो क्वांट होता है ना, वो अपने आप में बहुत अलग म्यूचुअल फंड होता है। जब हम क्वांटामेंटल म्यूचुअल फंड की बात करते हैं तो वहां पे फंडामेंटल प्लस टेक्निकल एनालिसिस भी मैच होती है। ये क्वांट एज अ स्ट्रेटेजी से काफी ज्यादा डिफरेंस है। यहाँ पे कई केसेस के अंदर आप फंडामेंटल को इग्नोर कर सकते हो, उसको ये जो वेटेज होते हैं वो कम होते हैं, लेकिन जो टेक्निकल पैटर्न्स होते हैं, लेट सपोज एक मोमेंटम दिख रहा है किसी स्टॉक के अंदर, तो जो फंड मैनेजर है उसको सजेशन आएगा, फंड मैनेजर उसका सजेशन लेगा, फिर फंडामेंटल एनालिसिस करेगा, फिर स्टॉक में INVEST करेगा। इस तरीके की investing strategy quant quantamental mutual fund के अंदर हो रही है, जो उनके डॉक्यूमेंट के थ्रू हमें पता चलता है, राइट। तो अगर आप लेना चाहते हो तो बुल रन है, बहुत बढ़िया म्यूचुअल फंड है, डेफिनेटली लिया जा सकता है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। एनडीए 24 का कमेंट आ रहा है, अगर मैंने आपका नाम सही से प्रोनाउंस नहीं किया तो I am sorry sir.
ये कह रहे हैं मैंने 2021 के हाई के मार्केट के ऊपर ज्वाइन किया था, एफडी तोड़ करके मार्केट के अंदर लगाया था। हाँ, बहुत दिन तक रिटर्न नहीं बने, लेकिन अभी 30% एक्सआईआरआर है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और यही चीज जो आपने यहाँ पे परसीव करी, यही चीज जो आपने अपने अंदर धैर्य दिखाया, यही चीज जब बाजार गिरा होगा उस बीच के अंदर आपने एफडी तोड़ा तो आपको थोड़ा बहुत शायद डर लगा होगा, परेशान होते होगे, आप रेगुलर वीडियोस देखते होगे, आप समझने की कोशिश करते होगे कि बाजार में क्या चल रहा है, राइट। यहीं पे आप एक ऐसे इन्वेस्टर की बात समझो कि जिसने तोड़ा और वो मेंटली इतना स्ट्रांग नहीं है, शार्प नहीं है, शायद आपके जैसा वो नहीं हो सकता। उस केस के अंदर जब 3 4 5 महीने तक पैसा नहीं बनता तो वो बोलता है यार ये बकवास चीज है, एफडी के अंदर तो मेरा पैसा बन रहा होता है। अब जो एफडी से पैसा निकाल रहा है नॉर्मली, मतलब अगर आपने निकाला, आपने अलग तरीके से परसीव किया इस चीज को, वो बहुत अलग चीज है। लेकिन एक ये, लेकिन उस बंदे की बात सोचो जिसने एफडी से पैसा निकाला, उसको पता है एक फिक्स इंटरेस्ट आने वाला है मेरा, और वहां पे एक साल तक पैसा नहीं बना, क्योंकि 2021, 2020, 2020 के बाद 2021, 2022 में पैसा बना ही नहीं था लोगों का। तो वो बंदा बोलेगा यार डेढ़ दो साल हो गए पैसा नहीं बन रहा मेरा, मैं क्या करूंगा, तो फंस गया, है ना। तो यही चीज होती है जो मैं हमेशा कहता हूं कि बाजार के ऑल टाइम हाई पे आप INVEST करते हो तो कुछ टाइम तक हो सकता है शॉर्ट टर्म में करेक्शन देखने को मिले, हो सकता है रिटर्न भी ना बने। जब आप इस चीज के लिए तैयार हो जाते हो ना, तब आप कहते हो कि हाँ भाई मैं पैसा डाल सकता हूँ stock market में लॉन्ग टर्म के लिए। और आप सर एक उसका जीता जागता सबूत हो, और मुझे काफी अच्छा लगा आपने अपनी स्टोरी शेयर करी यहाँ पे। धवल शाह जी का कमेंट है, ये कह रहे हैं सर अभी समझ नहीं आ रहा मार्केट के अंदर क्या करना चाहिए, रेडी लेना चाहिए, डाल देना चाहिए। एक न्यूज आती है क्रैश आने वाला है, दूसरा न्यूज आता है कि आने वाले टाइम पे पछतावा होगा तो डाल दो। सो मुझे समझ नहीं आ रहा क्या करना चाहिए। मैं बेसिक्स बताता हूँ आपको, और बेसिक्स क्लियर हो गए ना आपका काम हो जाएगा। देखो सबसे पहले आप समझो किस टाइप के आप इन्वेस्टर हो। क्या आप इस तरीके के इन्वेस्टर हो जो लगातार INVEST करना चाहता है? दूसरा, आप उस तरीके के इन्वेस्टर जो ज्यादा रिटर्न करना चाहता है। देखो अगर आप एक SIP इन्वेस्टर हो जिसको हर महीने पैसे मिलते हैं, वो हर महीने पैसा डालता है, अपने काम से काम रखता है, उसको पता है कि भाई मेरे को 10 साल तक INVEST करना है, बात खत्म। अगर आप इस तरीके के इन्वेस्टर हो तो डालते रहो, लिटरली इग्नोर करो, सारी चीजें डालते रहो। 30-40% का करेक्शन आएगा, 5-6 साल में मार्केट रिकवर कर लेगी, इट्स वेरी नॉर्मल, और ये होता रहता है बाजार के अंदर। तो पहले सिनेरियो तो ये हो गया, इनको तो हम बात ही नहीं कर रहे, इनकी तो बात ही करना आ, सही नहीं है, बिकॉज उनको आप बहुत सारी चीजें बताओगे तो वो परेशान हो जाएंगे, इसलिए इग्नोर, ठीक है। उनको सिर्फ और सिर्फ अपनी SIP करनी चाहिए, मार्केट में ज्यादा ध्यान लगाना ही नहीं चाहिए। दूसरे तरीके के लिए इन्वेस्टर होते हैं जो कहते हैं यार मेरा टारगेट तो 10 साल का था, लेकिन क्या मैं इसे 7 में अचीव कर सकता हूँ। होते हैं ना जो थोड़े से ग्रीडी होते हैं आपके मेरे जैसे लोग जो कहते हैं यार थोड़ा सा you know जल्दी बन जाए पैसा तो बढ़िया हो जाएगा, जिंदगी जी लूंगा मैं, क्योंकि धरती पे तो हमारे पास लिमिटेड टाइम है। तो उस केस के अंदर आपको ना अपॉर्चुनिटीज दिखती हैं बाजार के अंदर। अब बोलेंगे यार OPPORTUNITY फंड बेकार होता है, बिल्कुल बेकार नहीं होता भाई। लास्ट महीने में 13 से 14% के रिटर्न निकाले हैं। इस महीने के अंदर अभी तक लिटरली कितनी तारीख हो रही है, 17 तारीख हो रही है, अभी तक मैंने ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट आप मान सकते हो 15 से 17% के रिटर्न निकाले हैं। मैंने सिर्फ और सिर्फ 10 लाख रुपए लिए थे और मैंने खुद ये टेक्निक शुरू करके आपके साथ शेयर करी है हमेशा। जैसे मैंने कल बताया है ना, आधार फाइनेंस हो गया हमारा, इसी के साथ साथ मैंने कल आपको एक दो और stocks के नाम बताए थे। वो आज की रेट में उनके जाके रिटर्न्स देखो, एक एक दिन में दो दो ढाई ढाई परसेंट बढ़े और मेरा पैसा बन रहा है, ठीक है। क्यों बन रहा है? क्योंकि हम OPPORTUNITY देख रहे हैं, मोमेंटम देख रहे हैं ना। तो क्या रेगुलर काम करेगा? नहीं करेगा, लेकिन जब बुल रन में काम कर रहा है तो बनाओ पैसा, क्या दिक्कत है, क्यों करना है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट ना। लॉन्ग टर्म के लिए पोर्टफोलियो है, लेकिन जो एक्स्ट्रा लेकिन जो एक्स्ट्रा पैसा उसको थोड़ा सा गेम खेल करके सैटेलाइट वे ऑफ Investing कि भाई एक बेस कॉर्पस आपका पड़ा हुआ है आपकी पोर्टफोलियो में, अब जो थोड़ा पैसा है ना उससे मैं स्विंग लूंगा, उससे मैं OPPORTUNITY की तरह INVEST करूंगा, वहां से मैं थोड़ा ज्यादा अल्फा लूंगा। तो जो सात साल वाले लोग हैं जो कहते हैं दस साल का काम सात साल में करना चाहिए, OPPORTUNITY ढूंढो बाजार के अंदर और पैसा बनेगा। मैक्स टू मैक्स क्या हो जाएगा, देखो मार्केट क्रैश होगी, सबका गिरेगा, आपका गिरेगा, फाइन, कोई दिक्कत नहीं है, मेंटली प्रिपेयर रहना है हमें। तो अगर आप मेंटली प्रिपेयर हो, दस बीस परसेंट गिर गया कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, मेंटली प्रिपेयर रहना है आपको हमेशा बाजार के बारे में। INVEST करो, ऑलमोस्ट INVEST करो, OPPORTUNITY ढूंढो, INVEST करो, स्विंग लो, निकलो, और जो आपका कोर पोर्टफोलियो है उसके अंदर आप इन्वेस्टेड रहो, उसमें से पैसा निकालने की जरूरत नहीं है। सर एम भट्ट जी का कमेंट है, ये कह रहे हैं कि हेलो भाई, हेलो सर, ये कह रहे हैं कि आप काफी अच्छा काम कर रहे हो, so thank you so much sir. ये कह रहे हैं कि इन्होंने रिसेंटली इनहेरिट की थी एक प्रॉपर्टी, मतलब पेरेंट्स की प्रॉपर्टी होगी, दादा दादी की होगी हो सकता है, और उन्होंने इसको बेच दिया फोर्टी लाख के आसपास। टैक्सेस देने के बाद इनके पास फोर्टी लाख रुपीस बचे हैं। तो कह रहे हैं अगले छह साल के अंदर मैं एक और प्रॉपर्टी लेना चाहता हूँ वन पॉइंट टू सी आर के आसपास, तो कहाँ पर INVEST करना चाहिए अभी के लिए, क्या ये सही टारगेट है सिक्स टू सेवन ईयर के आसपास? डेफिनेटली सर, देखो आप वन पॉइंट टू सी आर के आसपास कर रहे हो, अप्रॉक्सीमेटली जो आपकी एक्सपेक्टेड रिटर्न है वो है सेवनटीन से एटीन। अगर आप फोर्टीन परसेंट के रिटर्न लेते हो तो आपका पैसा ऑलमोस्ट डबल हो जाता है हर साढ़े चार साल के अंदर। रूल ऑफ सेवेंटी टू हमें ये बताता है, ठीक है। तो क्या ये फिजिबल है? डेफिनेटली ये फिजिबल है। क्या ये छह साल में हो सकता है या सात साल में हो सकता है? छह में नहीं होगा तो सात हो जाएगा, सात में नहीं होगा तो आठ हो जाएगा, बट डेफिनेटली हो जाएगा। मुझे नहीं लगता कोई बहुत बड़ा टारगेट है आपका। लमसम आप करना चाहते हो, बस इंडाइसेस ऐसे चूज करो जहां पे आपको लगता है कि अपॉर्चुनिटीज हैं इस वहां पे। देखो एक तो फ्लेक्सी कैप है, इतना पैसा तो आपके लिए फ्लेक्सी कैप Mutual Funds बना सकते हैं, सेफेस्ट रिटर्न, राइट। या आप क्या कर सकते हो, फिफ्टी परसेंट के आसपास पैसा आपने फ्लेक्सी कैप की किसी भी म्यूचुअल फंड में डाल दिया, लाइक क्वांट में डाल दिया, एचडीएफसी में डाल दिया, पराग पारिख में डाल दिया, इनमें से फोर्टी परसेंट, फोर्टी फिफ्टी परसेंट पैसा इसमें डाल दिया। अदर देन that जो फोर्टी परसेंट है उसको आपने दो सेक्टोरल फंड्स के अंदर INVEST कर दिया। ये मेरा स्ट्रेटेजी है, मेरी स्ट्रेटेजी है इस समय पे। एक हो गया बैंकिंग, दूसरा हो गया IT, and बात खत्म। बैंकिंग और IT से आपके दो साल के अंदर काफी अच्छे रिटर्न बन सकते हैं एज पर डेटा जो हमें बता रहे हैं इंटरेस्ट रेट कट होने की वजह से इन दोनों सेगमेंट के ऊपर बहुत अच्छे रिटर्न बनेंगे और जो कंसिस्टेंसी है वो आपकी फ्लेक्सी कैप से बन जाएगी। तो आप ये मान लो ओवरऑल पोर्टफोलियो आपका काफी अच्छा वेल डिजाइन हो जाएगा। सर रविंद्र जी का कमेंट आ रहा है, ये क्या है सर मैं एलआईसी के अंदर ग्यारह साल हो गया, मुझे इक्कीस ईयर की SIP चल रही है मेरी और कुछ अमाउंट मेरा रोज जाता है, क्या करूं सर? सर देखो, अगर आप सीरियसली मेरे से पूछना चाहोगे, अगर मैं अपने दिल से आपको आंसर दूं, छोड़ दो, मतलब एग्जिट करो। I know यहाँ पे जो पैसा आपका बना होगा, जो बोनस में पैसा बना होगा ना, जब भी आप एलआईसी में फोन करोगे तो एक इंटरेस्टिंग चीज बताते हैं और मेरा खुद का माइंड चेंज होता है ऐसे। मैं बोलता हूँ हाँ भाई मेरे को एलआईसी का पैसा निकालना है, वो कहता है अरे भाई आपका बोनस इतना बन चुका है, you know कि भाई पचास परसेंट साठ परसेंट आपका बोनस बन चुका है, अभी निकालोगे तो कुछ ही नहीं मिलेगा, you know थोड़ा बहुत पैसा आउट कट जाएगा। मैं बोलता हूँ यार पैसा तो बन रहा है मेरा, तो रहने देते हैं। लेकिन लॉजिक बात यह है, जो पैसा बनेगा ना बाईस साल के बाद, वो इन्फ्लेशन एडजस्टेड कुछ एक्चुअली में बनेगा ही नहीं। तो इतना पैसा जब आपको डालना है और इतना पेशेंस है 20-22 साल का, तो stock market में INVEST करो, एलआईसी में क्यों करना है ना। देखो जो एलआईसी है, जो जीवन बीमा है, उसको अलग करते हैं, जैसे medical insurance, you know life insurance, term insurance, ये दो ले सकते हो, मेडिकल और टर्म इंश्योरेंस। उसके बाद mutual fund, इसको सेपरेट रखो, ठीक है। ये दो अलग चीजें हैं। मेडिकल इंश्योरेंस आपकी मेडिकल इमरजेंसी के लिए होता है, इन्वेस्टमेंट आपके इन्वेस्टमेंट के लिए होता है। इन दोनों को सेपरेट रखो। एलआईसी ने दोनों को मर्ज किया, इसलिए दोनों का ही बेनिफिट नहीं मिलता you know investor को। तो मेरे हिसाब से, मेरी मानो या मत मानो, मेरी मत मानो, मैं क्या करता हूँ, मैं आपको बता देता हूँ कि मैं बंद करवा चुका हूँ, रिक्वेस्ट मैं रेज कर चुका हूँ, मोस्ट प्रॉब्ली बहुत जल्दी ये बंद हो जाएगी। और 20-22 साल का ऑप्शन है तो भाई क्यों ही INVEST करना है ना, मतलब एलआईसी के अंदर एंड ऑफ the day कुछ मिलेगा तो है नहीं। रमीज अहमद जी का कमेंट है, ये कह रहे हैं please review my portfolio, quant flexi cap में 50% है, पराग पारेख में 20, एसबीआई कॉन्ट्रा में 20, क्वांट बीएफएसआई में 10। बहुत बड़े हैं सर। देखो जो फ्लेक्सी कैप है वहां पे स्मॉल कैप के ऑप्शन मिलेंगे, सेफेस्ट, मतलब you know आपने quant as a fund manager के ऊपर ट्रस्ट कर दिया, छोड़ दिया, सेफेस्ट, कोई इशू नहीं है। पराग पारेख स्टेबिलिटी स्टेबिलिटी लेकर के आता है, लॉन्ग पिक्चर है इसके पास। एसबीआई कॉन्ट्रा अच्छा फंड है, कॉन्ट्रेरियन बैट इस समय पे आप देखोगे बहुत अच्छा कर रहा है, क्यों? क्योंकि IT और बैंकिंग एंड फाइनेंस में भरे हुए हैं। लास्ट है क्वांट का बीएफएसआई 10% के आसपास डाला है, आपने डाल दी, अच्छी बात है, चाहो तो थोड़ा बहुत इंक्रीज इसे कर सकते हो, बट हाँ मेरे ख्याल से ठीक है, आप सेफ्टी की साइड थोड़ा ज्यादा लीन डाउन कर रहे हो, ये मैं मानता हूँ, तो उस हिसाब से सही है। लेकिन अगर आपको थोड़ा सा रिस्क रिस्क ऐड करना तो क्वांट बीएफएसआई में मुझे लगता है थोड़ी पोजीशन बढ़ सकती है, और जो पराग पारेख है या क्वांट फ्लेक्सी कैप है, फ्लेक्सी कैप में थोड़ी पोजीशन घट सकती है, क्योंकि ओवरऑल पैसा आपका फ्लेक्सी कैप में जा रहा है। इस समय पे सेक्टर्स अच्छे हैं, बैंकिंग सेक्टर अच्छा है, फाइनेंस अच्छा है, तो वहां पे थोड़ी ज्यादा रिस्क लिया जा सकता है सर। सो ये कुछ क्वेश्चन थे जो मुझे आज की वीडियो के अंदर लेने थे। वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.